तो छात्रवृत्ति का सर्वर हुआ डाउन। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपके साथ शेयर कर दूं। पिछले डेढ़ दिनों से लगभग छात्रवृत्ति का जो वेबसाइट है वो प्रॉपर ओपन नहीं हो रहा है, काम नहीं कर रहा है। इस वीडियो के अंदर लाइव आपको ओपन करके दिखाऊंगा। साथ ही एक हफ्ते के अंदर छात्रवृत्ति का पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो किन छात्रों का पैसा आना शुरू हो जाएगा, बिल्कुल आप सही सुन रहे हो। कभी तो बहुत ज़्यादा बच्चों का फॉर्म वेरीफाई ही नहीं हुआ, तो पैसा किसका आएगा वो बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही सिर्फ इनका फॉर्म हो रहा है रिजेक्ट, बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ ही ऐसे छात्र हैं, कुछ ही ऐसे स्टेटस हैं जो रिजेक्ट हो रहे हैं। वीडियो को आप पूरा देखिए, सारी बातों को समझ जाएंगे। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर दें। थोड़ा सपोर्ट दिखाओ यार, लगभग देख लो थर्टी एट थाउजेंड सब्सक्राइबर होने वाले हैं अपने, तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो फटाफट से सभी लोग, और आज के आज अभी के अभी करवा दो, समझ गए? तो चलो एक मैं आपको latest status दिखा देता हूँ। कुछ छात्र कहते हैं सर आप पुराना स्टेटस दिखाएं, बच्चा बहुत ज़्यादा स्टेटस मेरे पास होता है, लेकिन मैं जो रैंडम दिख गया वही दिखा देता हूँ। चलो अब इसमें आप देखो कि इनका बैंक से वेरीफाइड हो चुका है और तीन तीन दो हज़ार चौबीस को इनका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई किया जा चुका है। और ये जो हैं ये पॉलिटेक्निक के छात्र हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, ये पॉलिटेक्निक के छात्र हैं और इनका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई कर दिया गया है। तो जिन भी बच्चों ने अभी तक अपना स्टेटस नहीं देखा है जाके ज़रूर से देख लीजिएगा। बहुत ज़्यादा बच्चों का फॉर्म डिस्ट्रिक्ट scholarship कमेटी से वेरीफाई किया जा चुका है। तो कुछ भी ऐसे भी बच्चे हैं जिनका रिजेक्ट हुआ है। रिजेक्ट किनका हो रहा है उस पर आगे बात करूंगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि सर्वर जो है वो UP Scholarship का डाउन चल रहा है कल सुबह से ही, और ये सर्वर आज शाम चार बजे के बाद सुचारू रूप से चलना शुरू हो जाएगा। इसके रिगार्डिंग मेरी जो भी जानकारी है वो प्राप्त हो चुकी है कि मतलब जिसको कहते हैं बातचीत हो चुकी है कि चार बजे शाम के बाद सर्वर सुचारू रूप से चलना शुरू हो जाएगा। घबराने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का जो स्टेटस है वो भी अपडेट हो रहा है, साथ ही वेबसाइट पे भी कुछ ग्लिच था तो उस पर भी काम हुआ, जिसके चलते ये समस्या छात्रों को देखनी पड़ी। तो चलिए आपको कहाँ से scholarship का स्टेटस देखना है, चलिए उस पर बात करते हैं और आपको सारी जानकारी। देखिए scholarship का स्टेटस पाना हो तो सिंपली आपको गूगल पे या क्रोम पे C M help dot in type करके सर्च करना है। पहला इंटरफेस आ जाएगा UP scholarship status, ये वाला आप देख लो ध्यान से। इस पर आपको क्लिक करना है, कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है। फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका कैटेगरी है आप अपना पैसा चेक कर सकते हो pfms के थ्रू, उमंग के थ्रू। बहुत जल्द आपको वीडियो मिल जाएगी चैनल पे। तो बहरहाल फ्रेश रिन्यूअल जो सा भी आपका कैटेगरी है क्लिक करके आपको अपना स्टेटस देख लेना है। जैसे हम ओपन करते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि we are sorry लिखा रहा है, जो समस्या आज शाम को चार बजे के बाद ख़त्म हो जाएगी। तो आप लोग चार बजे तक इंतज़ार कर लो। ऐसा नहीं कि बीच में किसी का नहीं खुल रहा, कुछ कुछ छात्रों का खुल रहा है, लेकिन शाम के बाद ये ग्लिच जो है वो ख़त्म हो जाएगा। और सबसे पहले ग्लिच खत्म होगा तो ये website C M help dot in पर आप विजिट करके जब सर्च करोगे ना तो एकदम एक्टिवली देख पाओ। अभी मैंने आपको वेरीफाइड स्टेटस दिखा दिया। अब आप यहाँ पे देखो कुछ छात्रों का पेंडिंग भी है। तो जिन छात्रों का पेंडिंग है, जिनका वेरीफाई हो गया, आप बिल्कुल निश्चिंत रहो, घबराने की ज़रूरत नहीं है। बारह मार्च लास्ट डेट है, अभी भी सात दिन का वक्त बचा हुआ है। तो इन छात्रों का जो भी फॉर्म है वो वेरीफाई हो जाएगा। समझ गए? तो जिसको जो कुछ भी करना था कि इनके स्टेटस में क्या करना है क्या नहीं, ये बातें मैं कई बार बता चुका हूँ। अगर अब भी आपको नहीं मालूम कि आपका स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ और आपको क्या करना है, तो इसमें सारी गलती आपकी है, क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ, हर बार कहता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। बाकी का दूसरा जो महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि लगभग कुछ बच्चों का फॉर्म रिजेक्ट भी हो रहा है। तो किनका किनका देखो, अगर आप के फॉर्म में सच में आपने कोई गलती कर दी है, सुधार नहीं किया, तब तो भाई रिजेक्ट होगा, उसमें कोई आश्चर्यचकित होने वाली बात नहीं है। लेकिन आपके फॉर्म में कुछ भी गलती नहीं है और फिर भी स्टेटस में दिखा रहा है कि आपका रिजेक्ट हो गया या फिर सिक्सटी परसेंट से बिलो है, और सच में आपका सिक्सटी परसेंट से बिलो है तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा। तो कुछ इसी प्रकार के फॉर्म हैं जो रिजेक्ट हो रहे हैं। बाकी जो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लिए हैं, जो एक साथ दो scholarship के लिए अप्लाई किए हैं, जो पिछले साल भी कोई कोर्स में नाम लिखा के scholarship अप्लाई कर दिए, इस साल कोई कोर्स में नाम लिखा के scholarship अप्लाई कर दिए, इन बच्चों की भी छात्रवृत्ति किसी प्रकार से गवर्नमेंट नहीं देगी। ये चीज़ एकदम क्लियर हो गया। बाकी का बहुत ज़्यादा बच्चों का सवाल आ रहा था कि सर आप इंस्टाग्राम पे रिप्लाई नहीं कर रहे हैं प्रॉपर, तो मैंने सबको रिप्लाई कर दिया है, जाके देख लो। बाकी का हाँ डिस्क्रिप्शन में लिंक। और उससे भी बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि कक्षा नौवीं दसवीं के जितने भी बच्चे हैं उन बच्चों का एक हफ्ते के अंदर छात्रवृत्ति उनके खाते में पहुंच जाएगा, यानी कि एक हफ्ते सात दिनों के अंदर उन छात्रों का पैसा छात्रवृत्ति का जो धनराशि है समाज कल्याण विभाग के द्वारा भेजा जाएगा। ये चीज़ समझ गए? तो UP scholarship में कक्षा नौवीं दसवीं के छात्रों के लिए अपडेट है कि नौ दस दिन कि जो भी नौ दस के छात्र हैं उनका एक हफ्ते के अंदर पैसा उनके खाते में भेज दिया जाएगा। तो चलो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। बाकी आप TELEGRAM channel को ज्वाइन कर लो और यूट्यूब चैनल को I hope आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। आप ट्रस्ट करते हो Prakash EDUTECH पे, इसके लिए आपका धन्यवाद। चलिए thanks.